सो ट्रेडर्स, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो हम लोग इंडिकेटर प्रोवाइड कराते हैं जिसका नाम है कैंडल विद अलर्ट। आप अगर हमारे द्वारा दिए जाने वाले इंडिकेटर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाकर इंडिकेटर प्लेलिस्ट सर्च कर सकते हैं और वहां पे आपको सभी ऑटोमेशन trading के जो इंडिकेटर्स हैं वो आपको वहां पे मिल जाएंगे। ठीक है, अभी की वीडियो की बात की जाए तो अभी हम बात करने वाले हैं कैंडल विद अलर्ट इंडिकेटर के बारे में, वो क्या काम करता है और कैसे उसको हम मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकते हैं। इसके लिए मैं आया हूं यहाँ पे अपने trading view अकाउंट के ऊपर और मैं trading view अकाउंट आपको पता होगा, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके जब बाय करते हो तब हम आपको एक मेल सेंड करते हैं। उस मेल के अंदर candle with alert indicator free of cost आप लोगों को दिया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं, होता क्या है। मैंने यहाँ पे चार्ट पे क्लिक किया। चार्ट पे क्लिक करने के बाद मैं अपने चार्ट लेआउट को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ पे कुछ चीजें दिखाई देंगी आपको, लाइक यहाँ पे आपका ये कैंडल स्टिक पैटर्न दिखाई देगा जो आप देख सकते हैं। बट आपको बताना चाहता हूं, जब हम यहाँ पे अलर्ट क्रिएट करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं कहता हूं कि एक पर्टिकुलर इंडिकेटर पे मुझे अलर्ट क्रिएट करना है। मैंने क्या किया, मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ली। मैं चाहता हूं कि भाई देखो, अगर ये, ये कैंडल जो है ये इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर बनता है, लाइक मैं क्या करता हूँ, इसको उठाकर यहाँ पे रख लेता हूँ, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ, आपको दिख जाए इससे। ठीक, मेरा कहना है कि ये कैंडल, एक सेकेंड और बड़ा कर लेते हैं ताकि आप अच्छे से समझ पाए कि क्या गेम हो रहा है और क्या चीजें आप करने जा रहे हो। और इस इंडिकेटर के बिना आपके trading में मैं कहता हूं 70% आप trading view अकाउंट का प्रॉफिट नहीं ले पाओगे। क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं ये कैंडल अगर इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर बने तब मेरी ट्रेड एग्जीक्यूट हो। अभी तक क्या है, अभी आपके पास हमारे द्वारा दिया हुआ इंडिकेटर नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। आप क्या करोगे, आप बेसिकली कहोगे कि भाई है कि नहीं यहाँ पे कुछ चेंज ही नहीं होगा क्योंकि आपके पास कोई और इंडिकेटर है ही नहीं। तो आपको अगर मैं इंडिकेटर देता हूं तो उसका फायदा क्या होगा, आपका फायदा ये होगा, आप चाहते हो कि भाई मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर जब पूरी कैंडल बन जाए तब मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, तो उसके लिए हम लोग crazy bull sorry candle with alert indicator का यूज करते हैं। इसके लिए क्या करना है, जो कोड हम आपको देते हैं, लाइक अगर आपके पास वो कोड नहीं है एंड आप चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको नंबर दिया है, आप मुझे वहां पे फोन नंबर पे बेसिकली व्हाट्सएप करके मुझसे कोड मांग भी सकते हो, मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एंड अगर आप trading view अकाउंट बाय करते हो हमसे नीचे दी गई लिंक के द्वारा, देन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो दे दिया जाता है, उसमें कोई इशू आता ही नहीं है। तो मुझे क्या करना है, मुझे वो कोड कॉपी करके लाना है और कॉपी मैंने पहले ही किया हुआ है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पाइन एडिटर पे क्लिक करूंगा और ये जो लिखा हुआ होता है इसको ऑलरेडी इसको डिलीट कर दूंगा। डिलीट करके जो मैं कॉपी करके लाया हुआ हूँ, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कैंडल विद अलर्ट इंडिकेटर आपको मिल जाता है। देन हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऐड टू चार्ट करते हैं, तो ये अब यहाँ पे चार्ट प्लॉट हो जाएगा, आप देख रहे हैं।
ऊपर प्लॉट हो चुका है। होने के बाद अब इसका फायदा क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। जो लोग trading करते हैं ना, उनको ये चीज बहुत पता होगी कि भाई दो कंडीशंस होती हैं। पहली तो यह है कि हॉरिजॉन्टल लाइन को टच करती ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, इससे क्या होगा आपका यहाँ पे भी बार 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 ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। बट मैं चाहता हूं कि ये कैंडल अगर हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर बने तब मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो। तो मुझे अब क्या करना है, अब ध्यान से समझिएगा, मैंने इंडिकेटर लगा दिया है। अब मुझे यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने पर ऐड अलर्ट पे जाना है। ऐड अलर्ट में अब आप देखोगे ऑप्शंस अवेलेबल हो गए हैं, ठीक है। इसमें ऑप्शंस में काम कैसे करते हैं जरा ध्यान से समझ लीजिएगा, बहुत ही इजी चीज होती है, बहुत छोटे टाइम फ्रेम में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यहाँ पे आपको डालना है candle with alert. Candle with alert मतलब कैंडल का ओपनिंग जो है वो ऊपर हो, हम ये चाहते हैं। तो मैं क्या करना चाहता हूं, पहली बात तो मुझे अलर्ट बनाना है यहाँ पे, लाइक हॉरिजॉन्टल लाइन पे, तो मुझे हॉरिजॉन्टल लाइन पे अलर्ट बनाना है, तो add alert on horizontal line choose करूंगा, पहला ऑप्शन। दूसरा है यहाँ पे डालूंगा कि कैंडल विद अलर्ट जो है उसका ओपनिंग जो है वो क्रॉसिंग अप हो, मतलब जो हमारी कैंडल है वो ऊपर बने इस हॉरिजॉन्टल लाइन के, देन हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, मतलब ये जो हमारा अलर्ट है ये ट्रिगर हो। ऑप्शन के अंदर हम क्या डालते हैं वो ध्यान से समझिएगा। अगर हम चाहते हैं कि तुरंत जैसे ही कैंडल इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर बने तो तुरंत ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाए, अगर हम ये चाहते हैं तो यहाँ पे वंस पर बार डालते हैं। और हम चाहते हैं कि एक कैंडल बने, बनने के बाद अगली कैंडल जैसे ही ऊपर बने तो तुरंत हमारा तब ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, तो हम यहाँ पे वंस पर बार क्लोज चूज करते हैं। डिपेंड करता है आपकी स्ट्रेटजी के ऊपर, आप क्या चाहते हो, आप कंफर्मेशन चाहते हो या फिर आप बस चाहते हो कि बाय हो जाए जैसे ही ऊपर बने तुरंत। मैं जैसे चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि ऊपर जैसे ही खुले तो ऑर्डर एकदम लग जाए। उसके बाद क्या करना होता है आपको पता ही है कि यहाँ पे लाइक पॉपअप एंड वेबहुक यूआरएल, बाकी यहाँ पे आपको नीचे की तरफ कोड डालने पड़ते हैं, जो कि कोड की आप वीडियो देख सकते हो। इसी चैनल पे मैंने कोड की पूरी वीडियोस बनाई हुई है, ZERODHA, UPSTOX या डिफरेंट डिफरेंट जो भी ब्रोकर्स हैं उनकी आप वहां पे जाके देख सकते हो। अभी बात की जाए तो यहाँ पे हमें बाय का कोड बनाया है हमने कि भाई जैसी बाय हो जाए तो ये बाय कैंडल है। बाकी यहाँ पे मैसेज बॉक्स के अंदर क्या करना है, आपको मैसेज डालना है, यहाँ पे बाय का कोड डालना है। और ये कोड आपको कहाँ से बनाना है, बनाना है नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे। आप ऊपर आई बटन पे जाके वीडियोस देख सकते हो, मैंने वो वीडियोस दी हुई है यहाँ पे। तो इस तरह करके इस particular candle with alert indicator का यूज किया जाता है। अब ये इंडिकेटर बहुत जगह पे यूज होता है, बहुत जगह पे यूज का मतलब है, मान लीजिए ये तो चलो हॉरिजॉन्टल लाइन पे मैंने बना दिया, ये तो आपको एग्जांपल दिखाने के लिए था। सेम चीज ये डाउन भी कर सकते हैं। मान लो आपने लाइन यहाँ पे खींची, आपने बोला कि ये कैंडल अगर हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे बने तब मेरी सेलिंग हो, मतलब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आशा करता हूं आप ये बात समझ गए होंगे कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ, लाइक मैं क्या आपसे कम्युनिकेट करना चाहता हूँ, समझ गए होंगे। अभी बात करूं, मैं इसको बंद कर देता हूँ। लाइक मैं एक सिंपल सी चीज देखता हूं, मैं देखता हूं कि भाई मैं तो मैं वीवैप पे काम करना चाहता हूं। तो मैंने क्या किया है, मैं यहाँ पे गया एफएक्स ऑप्शन के ऊपर, यहाँ पे जाने के बाद मैंने सर्च किया वीवैप। सर्च करने के बाद में क्या होगा, यहाँ पे मुझे वी वैप आ जाएगा, मैंने इसको ऐड टू फेवरेट किया एंड मैंने इसको ओके किया तो यहाँ पे मेरा प्लॉट हो जाएगा वी वैप लाइन। अब क्या है, मेरा कहना है कि भाई देखो वी वैप के नीचे जैसे कैंडल बने तो तुरंत मेरी यहाँ पे सेलिंग हो जाए। अब इसके लिए मुझे क्या करना है, मान लीजिए अभी मार्केट प्राइस ऊपर चल रहा है, मार्केट प्राइस था यहाँ पे, ठीक है, अभी आपका प्राइस कुछ यहाँ पे चल रहा है, तो आपको क्या चाहिए, आप चाहते हो कि जैसे ये प्राइस इसके नीचे जाए वी वैप लाइन के, तो तुरंत मेरी यहाँ पे सेलिंग हो जाए इस पर्टिकुलर कैंडल पे जो कि यहाँ पे बनी है, ठीक है। अब इतनी देर आप तो नहीं बैठ सकते ना कि आप पूरा टाइम बैठे रहोगे, इसके लिए आपको कैंडल विद अलर्ट इंडिकेटर की जरूरत पड़ने वाली है जो कि मैं अपने क्लाइंट को देता ही हूँ। अब कंडीशन क्या डालनी है वो समझिएगा। मैं क्या करूंगा, जब प्राइस यहाँ पे कहीं पे होगा ना, मैं कहता हूं भाई वी वैप के नीचे अगर कैंडल बनी तो मेरी थाउजेंड शेयर सेलिंग हो जाए। इसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाके राइट क्लिक करना है दोस्तों। राइट क्लिक जब मैं करूंगा तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा ऐड अलर्ट, यहाँ पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं ऑप्शंस को फिल करूंगा कि भाई हमारा कैंडल विद अलर्ट का मतलब जो हमारी कैंडल है वो ओपन हो, लाइक कैंडल का ओपन। यहाँ पे कुछ लोग छेड़ करते हैं बट ऐसे करने की जरूरत नहीं है, हम कैंडल के ओपन पे ही काम करते हैं। कैंडल का ओपन जो है वो क्रॉसिंग डाउन हो, किसके क्रॉसिंग डाउन हो, देखो ये बहुत ही सिंपल चीजें आती हैं। कोई एक अनजान इंसान जो कि ज्यादा टेक्नोलॉजी को यूज नहीं करता है या ज्यादा कोई टर्म्स यूज नहीं करता है trading रिलेटेड, वो भी यहाँ पे इजीली इसको बना सकता है। I think आप समझ पा रहे होंगे मैं अभी तक क्या कहना चाह रहा हूँ। देन क्रॉसिंग डाउन जाए, किसके क्रॉसिंग डाउन जाए, यहाँ पे हम इंडिकेटर डाल देते हैं वी वैप। अब होगा क्या, जैसे ही ये कैंडल वी वैप लाइन के नीचे बनेगी तो तुरंत हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट होना चाहिए और ये हर बार होना चाहिए। तो हम क्या चाहते हैं, हर बार के लिए तो वंस पर बार चूज करेंगे। वंस पर बार का मतलब होगा जैसे ही ये कैंडल वी वैप के नीचे बनेगी तो आपके थाउजेंड शेयर सेल हो जाएंगे। और आपने ये कहा होगा कि ये कैंडल अगर वापस वी वैप लाइन के ऊपर जाए तो मेरी ट्रेड क्लोज हो जाए, तो वो भी हो सकता है। सब कुछ पॉसिबल है, जो भी आप चाहते हो वो हर चीज यहाँ पे की जा सकती है, इसमें कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। एंड बात की जाए वंस पर बार क्लोज की, तो इसका मतलब ये होगा कि मान लीजिए कैंडल यहाँ पे है, मैं कहता हूं वी वैप लाइन के नीचे जाते ही मेरी trading होनी चाहिए, तो उसके लिए हमने ये तो बनाया वंस पर बार। हम चाहते हैं कि जब एक कैंडल पूरी नीचे बन जाए उसके अगली कैंडल के ओपनिंग प्राइस पे, लाइक ऊपर देखो ये ओपनिंग प्राइस दिखा रहा है, ठीक है, तो आपका ऑर्डर जो लगेगा वो यहां लगेगा, इस कैंडल के ओपनिंग प्राइस पे लगेगा। तो ऐसा चाहते हो तो वंस पर बार क्लोज चूज करते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं वंस पर बार ही चूज करता हूं। देन हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें कोड डालना है सेलिंग कोड। तो सेलिंग कोड मैं यहाँ पे डाल दूंगा, कैसे डालूंगा वो डालूंगा मैं नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे जाऊंगा और वहां से कोड बनाकर लाऊंगा सेलिंग करने का टाटा मोटर्स को। देन यहाँ पे लाके उसको पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे आपको वो कोड पेस्ट करना है जो आपको सेलिंग का कोड है, ठीक है। सो आशा करता हूँ ये चीज आपको पता लग गई होगी। यहाँ पे आप क्रिएट करेंगे तो क्या होगा, जैसे ही वीवैप के नीचे जाएगा तो आपका जो ये कोड है ना ये एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होकर आपका प्रॉफिट जो होगा बुक कर देगा। सेम चीज आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे एंट्री होती, एग्जिट होती, मतलब वीवैप लाइन के ऊपर काम करते हो तो ऐसा कुछ यहाँ पे इंपैक्ट आता है।
ठीक, आप पीछे तक जाके इसको अच्छे से बैक टेस्ट कर सकते हो। मैंने आपको इंडिकेटर के बारे में बता दिया कि कैसे ये काम करने वाला है और इस इंडिकेटर के बिना ना आप ये चीजें नहीं कर सकते हैं दोस्तों। आप जब इसको यूज करोगे इंडिकेटर को तो इसकी वैल्यू को समझ जाओगे, जो कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट ही दे रहे हैं। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज आती है, जो हमारे क्लाइंट हैं like explosive trade YouTube channel के अंदर जिनका डीमेट अकाउंट खुलता है लाइक UPSTOX के अंदर, उनको हम लोग एपीआई प्रोवाइड करा सकते हैं। ये मैं बताना चाहता हूं। मेरे पास काफी लोगों के क्वेश्चन थे कि भाई एपीआई जो होती है 2000 की आती है ZERODHA की, और अगर हम किसी और फ्री एपीआई में काम करते हैं तो वहां पे क्या है, स्पीड नहीं आ पाती है। तो अगर आप UPSTOX के अंदर, आपको पता होगा कि UPSTOX क्लोज एपीआई प्रोवाइड कराता है और हमारे पास लाइक 100 प्लस मेंबर्स हैं जो कि इसको यूज करते हैं, तो आप भी अगर यूज करना चाहते हो तो आपको हमारे ग्रुप में ज्वाइन होना है। अगर आप भी हमारे से ऑटोमेशन सीखना चाहते हो तो केवल आपको इतना ही काम करना है, नीचे दी गई लिंक पे रजिस्टर करके आपको अपना डीमेट अकाउंट हमारे अंदर ओपन करना होता है, जिसमें कि आपको हमारी तरफ से क्रेजी बुल इंडिकेटर फ्री दिया जाता है, प्लस आपको सपोर्ट दिया जाता है ऑटोमेशन trading सिखाने का। तो ये सारी जिम्मेदारी हमारी हो जाती है एंड आपको केवल सेवन फिफ्टी रुपीज पर मंथ के ऊपर एपीआई प्रोवाइड की जाती है। और UPSTOX की वेबसाइट पे आप जाके देखोगे तो वो एक साल से एपीआई प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। बट क्योंकि मैं यहाँ पे पार्टनर एज एन पार्टनर काम कर रहा हूँ UPSTOX के साथ, तो अगर आप मेरे साथ आते हो, लाइक मेरे क्लोज ग्रुप के अंदर आते हो, ठीक है, यहाँ पे बल्क एपीआई प्रोवाइड की जाती है, आप अकेले जाके एपीआई नहीं ले सकते हो। अगर आप बल्क में चाहते हो, ग्रुप में काम करना चाहते हो, तो आप मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हो। आपको एपीआई दिलाने की जिम्मेदारी मेरी होती है एंड आप ऑटोमेशन trading वहां से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। आगे बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एंड कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, नेक्स्ट इंडिकेटर्स के बारे में। सो इसी के साथ मैं वीडियो को बंद करता हूँ।